हेलो दोस्तों वेल्कम टू मैं चैनल तो दोस्तों कुछ बातें में आपको बताने जा रहा हूँ एक्चुली कुछ अन्योडेबल सरकम्टांसिस आ गया था जिसके चलते में वीडियो अफ्लोड नहीं कर वाया वो कुछ प्रसनर रेलेटेड था तो दोस्तों इसके लिए मु क्या स्बहें आप लोगों के लिए वीडियो सेर करने जारी हूँ ठीका दोस्तों तो आप लोग मेरे साथ बने रहें देखे तो जो लास्ट क्लास्ट जो हमने कИा था उसमें स्टार्ट क्या किया था हसमें उन्ह offense which is mean Sur extraordinarily की अदर हमने कुछ उस डिसकस किया था आपको तो उसी रिजर्ब को फरदर मैं थोड़ा सा एक्स्टेंड करने जा रहा हूं जिससे कि और बेटर तरीके साफ लोगों के इंडरस्टेंडिंग बन सके और हाँ जैसा कि मैंने पीछली क्लास में कहा था कि वर्गमेंड कंपंसेशन रिजर्ब और इ सब्सक्राइब करेंगे और जो इसके बात की जो गुडविल की जो बैलेंस जो क्लासेस हों की लाइक वैल्यवेशन एंड टीट्मेंट इसको हम नेक्स्ट क्लास में कॉड़ अप करेंगे ठीके दोस्तों तो फिर इसके साथ बंदे रहते हैं हम लोग आईए फिर अपने व आप स्टुडेंट के पास इसको आप लोग सेर गरें ठीके दोस्तों चलिए फिर स्विरू करते हैं दोस्तों आईए देखें दोस्तों तो हमने लाश्ट क्लास में जो शुरू किया था वह पीज़सरो हमें शुरू किया था था कि कुछ रिजर्ब क्योंकि उस पे जो महनत जो होती है वो ओल्ड पार्टनर्स की होती है तो उस पे जो lawful जो right बनना चीए वो right किसके hand में establish होता है receive करने का तो वो था old partner तो old partner को lawfully ये सारा का सार डिजर्ब बिलोंग करता था और उसी को हम distribute कर दे थे old ratio में तो ये हमने वहां तक हमने previous class में cover किया था और आज हम इसी को फर्दर extend करने दा रहें ठीक है तो देखिए देखिए दोस्तों यह हमने पढ़ा था treatment of accumulated profit loss last class में तो इसके अंदर क्या होता है अगर कुछ भी accumulated profit मेरे books में appeared होगा तो उसको हमें क्या करना पढ़ेगा old partner capital account में credit करना होगा क्योंकि इसका credit हम किसको देंगे old partner को देंगे तो अगर old partner को इसका credit देंगे तो ratio कौन सा होगा old ratio तो देखिए accumulated profit account debit to old partner capital account in old ratio ठीक है दोस्तों simple है आगे देखिए अब जैसे accumulated profit है वैसी कुछ accumulated losses भी तो हो सकती है ना partnership में तो अगर profit का right old partner को मिल रहा था तो loss कौन बियर करेगा तो यह loss भी बियर कौन करेगा old partner ही बियर करेंगे तो देखिए accumulated losses के case में old partner capital account debit to accumulated loss account और यह भी किसमें होगा old ratio में होगा ठीक है दोस्तों यह भी किसमें होगा old ratio में ही होगा इसको ध्यार लगए अब हम बात कर लेते हैं कि accumulated profit हमारा है क्या तो देखिए accumulated profit क्या होता है P&L account का credit balance general reserve workman compensation reserve and investment fluctuation reserve यह जो दो aspect था इसको मैंने last class में बता दिया था और यह जो balance के जो दो बचते हैं इसको मैंने आज covered करना है ठीक है इसको हम लोग आज covered करेंगे तो accumulated profit समझगे दोस्तों क्या होता है यह net profit का portion होता है जो कि हम future uncertainty के लिए stuff करते रहते हैं और जिसको further क्या करना होता है और यह future uncertainty के लिए हम बना के रखते है और अब क्या होता है क्योंकि change 9ajन PSR के चलते partnership का reconstitution हो जाता है जिसके चलते यह जो reserve होगा यह क्या होगा ओल्ड पार्ट्नरों में distribute जाएगा तो देखते हैं और accumulated loss की बात कर लेते हैं तो accumulated loss में क्या क्या होगा P&L का debit balance और deferred revenue expenditure deferred revenue expenditure के example advertisement suspense account इसका भी मैंने broader तरीके से प्रिवेस class में discussion किया था अगर आप लोगों नहीं देखा तो प्रिवेस लेक्चर नबर 6 आप लोग रिफर्ड कर लें ठीक है तो यह हो गया accumulated losses का treatment P&L का debit balance deferred revenue expenses ठीक है और treatment के अगर हम बात करें तो treatment यह रहा accumulated loss accumulated profit चलिए चलो दोस्तों तो अब इस दो के बारे में हम बाते करते हैं देखो सबसे पहला कि वर्क में कंपनसेशन reserve account अब आप लोग बोलोगे कि वर्क में कंपनसेशन रिजर्ब है क्या तो देखो अब जो हमारा organization के अंदर employee work कर रहे होंगे worker भी काम कर रहे होंगे तो अब होता क्या दोस्तों कि अगर वो production department में काम कर रहे हैं तो may be possible कि कुछ future unavoidable accident हो जाए accident हो जाए तो इसका direct impact किस पर पढ़ता है employee के उपर उसके family member के उपर पढ़ता है तो इन ही चीजों से safeguard के उपर safeguard प्रोवाइड करने के लिए हम क्या करते हैं workman compensation reserve create कर लेते हैं जिससे कि अगर in future में कुछ भी liability arise होता है workman में से related तो इसी reserve में से हम workman को क्या कर देंगे compensate कर देंगे ठीक है तो देखिए अब यहां पर देख लेते हैं कि this reserve is created for giving compensation to employee giving compensation to employee towards their future uncertainty like accident happened at workplace workplace पर जो भी accident होता है उसके चलते जो भी loss हुआ है किसको employee को तो उसी के regard में हमें क्या करना होता है compensation देना होता है out of this reserve ठीक है तो दोखो यहां पर अब यह दोखो line at the time of reconstruction of farm this reserve should be created to old partner in their old ratio अब देखो यहां पर मैंने क्या लिखा है तो देखो दोस्तो री कंस्टिट्यूशन का मतलब मैंने आपको previous class में अच्छे तरीके से explain किया था री कंस्टिटूटर मींस not only change in PSR but also it means it include admission retirement death and amalgamation of a partnership firm amalgamation of a partnership firm तो चेंजिन री कंस्टिट्यूशन में change in PSR भी होगा admission भी होगा retirement भी होगा death भी होगा तो यह जो भी treatment हम देख रहे हैं जैसा कि मैंने पहले ही पताया था किसको comment तरीके से cover करेंगे तो यहां पर accumulated profit loss old partner capital जो भी accumulated profit loss है चाहे change in PSR का case हो retirement का case हो या admission case हो इन तीनों ही cases में यह सारा का सारा बिल्कुल common है तो इसको मैं अलग से कुछ नहीं बताऊंगा इसको नोट कर लो यहीं पर तो यह सारा के सारा बिल्कुल common चलेगा चाहे change in PSR का case हो चाहे admission को चले टार्मेंट को reserve in surplus revaluation of asset and goodwill यह सारे के सारे को माने तो इसको लोग यहीं पर cover करते हैं ठीक है तो देखो अब बात करते हैं treatment की treatment in case of change in PSR admission retirement and death तो इसको मैं एक एक जांपल के तुर सब्लिमेंट कर रहा हूं तो देख लेए workman compensation देखो अब यह workman compensation reserve जो है यह कहां पर सो होगा हमें यह हमें सो होगा balance rate के liability side में तो हमने के example बनाया कि balance it as a 31st month 2019 workman compensation reserve में कितना appear हो रहा था 20,000 का कितना 20,000 का अब यहां पर तीन case मैंने बनाए है कि there is no liability towards compensation पहला case कहा है कि compensation के regard में कोई भी liability है ही नहीं दूसरा case there is liability of rupees 20,000 towards compensation अब यहां पर liability कितनी है यह compensation के regard में 20,000 case number 3 there is liability of rupees 30,000 towards compensation अब यहां पर compensation के लिए कितनी लबड़ी है 30,000 तो so that treatment in the books of AB and company और PSR मने कितना जूम किया 1 is to 1 चलो इसको आप लोग पॉस करके राड़ डरों कर लेना अब इस example को हम continue करते हैं दखिये solution केस वन केस वन तो केस वन के case में क्या होगा केस वन क्या है no liability नो liability तो इसके लिए हम क्या पास करेंगे जर्नल के एंट्री जेवी पास कर लेंगे डेबिट क्रेडिट रुपीज पर्टिकूलर ठीक है देखो तो पहले केस में क्या है क्या कोई liability है नहीं है liability तो जब liability नहीं है तो अब यह जो रिजर्ब होगा इसके क्या प्लेट होगा क्योंकि चेंजिन प्येशार इस दी केस ओप री कंस्टिटूशन देयरफोर इस रिजर्ब शुट बी डिस्टिब्यूटेड अमंग दी ओल्ड पार्टनर इन ओल्ड रेसियो तो देखो दोस्तों अब इसको हम डिस्टिब्यूट करेंगे तो डिस्टिब्यूट करेंगे तो यह प्रोस्में लापिलिटी सांट में अपीर हो रहा है तो यहां पर यह क्या हो जाएगा डेबिट हो जाएगा जिसके चलते बुक से यह बाहर हो जाएगा तो यहां पर एंट्री जो होनी है इस केस में वर्क मेन कमपनसेशन रिजर्ब अकाउंट डेबिट कितना ट्वंटी थाउजेंड टू रिश्यो दो क्या है वन इस्टू वन इस्टू वन का रिश्यो ए और बी में बाटना है तो हम क्या करेंगे एस कैपिटल अकाउंट 10,000 B.S. कैपिटल अकाउंट 10,000 10,000 ठीक है तू ए कैपिटल अकाउंट 10,000 तू B. कैपिटल अकाउंट 10,000 ठीक है दोस्तों अब इसको लिख लेते हैं बिंग एरिजर्ब डिस्ट्रिब्यूटेड इन ओल्ड एरेसियो ठीक है तो यह है case number one hope so यह clear हुआ हुआ आपनों को चली case two की बात कर लेते है case number two case number two अब यहाँ पर दखो यहाँ पर क्या है workman compensation रिजर्ब कितने का 20,000 का liability कितने की rise हुई है 20,000 का liability rise हुआ कितने की liability rise हुआ 20,000 का liability है राई जब आप बताओ अगर liability 20,000 है तो workman compensation कितना बचेगा मेरे पास nil कितना बचेगा nil तो जब निल बचेगा तो क्या कोई भी जर्नल एंट्री पास करने की जुरुत है मुझे नहीं है बिल्कुल भी नहीं है तो देखो दोस्तों liability को पहले हम जो भी अगर liability arise होती है तो सबसे पहले इस liability को हम set off करेंगे किसके against में workman compensation जर्ब के against में क्या कर लेंगे इसको set off कर लेंगे और जो भी balance जर्ब बचेगा उसे जर्ब को हमें distribute करना है old ratio में तो यहाँ पे चुकी liability मेरा कितना था 20,000 का था और workman compensation भी 20,000 का था तो मेरे पास balance workman compensation जो बचेगा वो बचेगा nil तो देखिए workman compensation रिजर्ब बताए यह कितना है 20,000 इसमें से minus कर देंगे liability towards workman compensation this is also 20,000 तो यहाँ पे बताए बच्चो क्या बचा nil balance क्या बचा nil तो balance अगर nil बचा तो journal entry होगा क्या बताओ क्या कोई journal entry पास होगी तो no journal entry no journal entry तो there is no requirement to pass journal entry in such case since all the liability all the workman compensation has been exhausted for the liability arises ओके चलिए यह case 2 इसको मैं यहाँ से erase करता हूँ आप लोग इसको पौच करें पौच करके इसको no doubt कर लें case 3 case 3 केस 3 में क्या था यहाँ पर लाइबिलीटी कितनी थी 30,000 30,000 30,000 का यहाँ पर लाइबिलीटी था तो अब आप बताओ और जो अमारे पास वर्कमेन कमपनसेशन था WCR वो कितना था 20,000 का अब देखो क्या case बना क्या case बना हमने रिजर्ब कितने का बनाया था हमने रिजर्ब कितने का बनाया था हमने रिजर्ब बनाया था 20,000 का हमारे बुक्स में रिजर्ब था 20,000 का और वर्कमेन के अगेंस में जो लाइबिलिटी आई है वो कितनी आई है 30,000 खा तो अब आप बताओ कि क्या मेरे पास sufficient reserve है जिससे कि मैं इस सारे लाइबिलिटी को मेट आउट कर पाऊंग आंसर इस नो वी है नो sufficient workman compensation reserve to pay out this liability तो how do you deal this situation कैसे आप लोग डिल करोगे इसी पर हम discussion करने जा रहें दोस्तों तो देखिए दोस्तों अब क्या होगा कि यहां पर जो एक्सेस जो लाइबिलिटी है 10,000 का वो कौन बियर करेगा उस एक्सेस लाइबिलिटी को old partner bear करेंगे कौन बियर करेगा old partner bear करेंगे तो इसको हम लोग जो impact लेकी जाएंगे वो कैसे लेकी जाएंगे through the revaluation कैसे लेकी जाएंगे through revaluation तो देखो तो यहां पर हमें क्या करना है देखिए जो journal entry हम पास करेंगे जो भी journal entry हमें पास करना है वो कैसे पास करना है जननल entry क्रेडिट पर्टिकुलर ठीक है दोस्तों देखिए impact क्या पड़ेगा जो liability है 30,000 का liability तो उतना हमें payout करना ही होगा क्या करना हो जोस्तों liability तो उतना made out हमें करना ही है उसको हम ताल नहीं सकते तो देखिए यहां पर जो impact पड़ने वाला है पहले इसको हम कर लेते हैं टू लैबिलिटी फोर डवलू सी आर मतलब workman compensation reserve यह कितने का था 30,000 का कितने का था 30,000 का और मेरे पास जो workman compensation reserve account वो कितना है 20,000 तो यह जो balance जो 10,000 है वो कहां जाएगा reevaluation account reevaluation account में जाएगा ठीक है और इसको में का करना होगा फिर old partner में distribute कर देंगे तो यहां पर old partner debit capital account debit to reevaluation अच्छा old partner कौन कौन है एक मिनेट ए और बी है ना तो कितने का रोशा आईच हुआ 10,000 का तो यहां पर A capital account debit B capital account debit 5,000 to reevaluation account ठीक है तो लोग यह हमारा covered हुआ workman का अच्छा यहां पर यह क्या है क्या लिखोगी बिंग liability for workman compensation revalued क्या लिखोगे बिंग liability for workman compensation revalued ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो यह impact है अगर जादा हुआ तो 10,000 हमारा the valuation के थ्रू हम क्या करेंगे इसके impact को कैसा दिखाएंगे थ्रू दी revaluation तो the valuation के थ्रू हम इसको दिखा लेंगे ठीक है ठीक है ठीक है आदेश्ये माफचे आदिक है ठीक है ठीक है तो इसके प्रूह जाद करेंगे थेडिक है नख़ने को दिखते है प्रूह आद दो जादेवे इसरिबक है? इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुवेशन रिचर्ब ठीक है अब हम लोग समझते हैं ये इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुवेशन रिचर्ब क्या होते हैं ठीक है देखो दोस्कों इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुवेशन रिचर्ब अब जैसे कि आप लोगों को ये तो पता ही होगा क्या पता होगा सोचो क्या पता होगा कि जो भी इन्वेस्टमेंट हम मार्केट में करते हैं वो इन्वेस्टमेंट वो इन्वेस्टमेंट डिपेंड अपॉन दा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट की जो value है depend upon the future और जैसा कि अब लोग जानते हैं कि future is always uncertain future is always uncertain तो future तो uncertain होता है तो future जब uncertain होता दोस्तों तो obvious सी बात है कि we can't predict the future तो यहाँ पे क्या हो सकता है may be possible कि जो आपका investment का value है वो increase हो जाए या यह भी possible है कि वो value क्या हो जाए decrease हो जाए तो अब चुकि आज का situation अगर हम compare करने जाए जो current situation हमारा चल रहा है तो आज के time पे market का बुरा हाल है तो obvious सी बात है जो हमारा investment का value होगा वो भी क्या होगा declining stage में होगा तो यह जो loss जो होता है market value में meet out करने के लिए हम लोग एक reserve बना लेती है investment fluctuation reserve investment fluctuation reserve और यह भी कहां से बनेगा यह भी P&L के through ही बनेगा कैसे बनेगा P&L के through अब आप लोग बात करोगे अगर investment fluctuation reserve को हमने बनाया होगा तो entry कैसे pass करेंगे अब यह दोस्तों को आपके syllabus का पार्ट नहीं है तो मैं आप लोगों को नहीं बता रहा लेकिन फिर भी में बताये तो हम आप लोगो entry P&L के through ही बननी है न तो entry क्या बात करोगे profit and loss account debit to investment fluctuation reserve इसी तरीके से profit and loss account debit to workman compensation reserve इसको आप बोलोगे कैसे तो partnership में क्या होता है पेंडल अप्रोप्याशन बनता है ना पेंडल अप्रोप्याशन तो तो देखो यह सब जो भी केसे से इसको हम लोग क्या करेंगे बेंडल से बना लेंगे प्रोविजन और फिर बनने के बाद क्या होगा यह बैलेंस इट में आ जाएगा और बैलेंस इट के थुरू फिर हम इसको accumulated profit के जैसा ट्रीट कर लेते हैं ठीक है आईए अब हम तक यह पर यहां पर जोपना मार्केट है वो कभी यू चलेगा कभी ऐसे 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 तो यहां पर जो हम अरिजर बनाते हैं न हम इसके ल यह बनाते हैंskade कि एक यह आउजा इसके लिए हम बनाते हैं है आई एफ आर किए इन्वेश्टमेंट फ्लक्ाइशान रिचाब अपब्स्वेशान आई दो हूँ यहां पर थो दोले से बाते स्किल लिका लो इन्वेश्टमेंग fluctuation reserve is created to meet out meet out the fall in value of investment investment fluctuation reserve is created to meet out the fall in value of investment in case of reconstitution this reserve should be traded old partner in old ratio तो इन केस ओप री कंस्टिट्यूशन इस रिजर्ब शुट भी केडिटेट टू ओल्ड पार्टनर इन ओल्ड रेस्यो तो ओल्ड पार्टनर के बीच में इसको ओल्ड रेस्यो में हम लोग क्या करेंगे डिस्टिब्यूट कर देंगे ठीक है चलिए तो इसको भी हम लोग एक एक जामपल के थ्रूई सब लिमेंट करेंगे ठीक है ना आए फिर देखतें एक जामपल एक देखो अजो जामपल एक जामपल एक ट। यहां पे लिएबिलिटी आई फार अजूम कर लो 50,000 अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट यह आई फार हम लोग मांते है फिप्टी थाउजंड का ठीक है और इन्वेस्टमेंट जो हमने किया है वो किया है 1 लाइक 1 लाइक का हमने क्या किया इन्वेस्टमेंट किया है ठीक है दोस्तों चलिए फिर अब कुछ केस बनाते हैं लोजिक केस वन मार्केट वेल्व मार्केट वेल्व कितना दोस्तों 1 लाइक केस टू मार्केट वेल्व मार्केट वेल्व कितना है रुपीज 1 लाइक 10,000 केस थ्री मार्केट वेल्व रुपीज 90,000 रुपीज 90,000 ठीक है चलो इसका अब लोगो तारो जब तक उसके बाद हम लोग स्लूशन शुरू करती है लीजी दोस्तों राइट डाउन करिए राइट दोस्तों चलो तो कर लिया आओ देखते है चलो केस नमबर 1 को हम पिक करते है केस नमबर 1 यहाँ देखो केस 1 अच्छा एक केस और बनाते है ठीक है एक केस और बनाते है केस फोर यहाँ पिलिखते हैं दोस्तो मार्केट वेलू मार्केट वेलू 40,000 यह लो ठीक है अब सभी तरीके सारा कवर्ट जाएगा तो मार्केट वेलू बताएगे कितना है एक लाग बुक वेलू कितना है वो भी 1 लेक तो बताओ कुछ लोस हुआ क्या लोस इन वैलू हुआ कुछ निल तो क्या कोई एंट्री पास करने की जुरत है है जुरत नहीं है तो यहाँ पे नो एंट्री ठीक है केस टू केस टू में दखो मार्केट वेलू कितना मार्केट वेलू कितना दोस्तों 110,000 बुक वेलू कितना बुक वेलू कितना 1,000 बताओ यहाँ पे क्या हो रहा है लोस वह रहा है के प्रोफिट हो रहा है प्रोफिट प्रोफिट 10,000 प्रोफिट 10,000 तो बताईए फिर इस केस में क्या होगा सोचो सोचो क्या होगा इस case में क्या कुछ loss arise हुआ क्या कुछ loss arise हुआ बिलकुल नहीं हुआ तो जब loss arise नहीं हुआ तो इसका entry क्या हो न जी है यह जो total जो IFR होगा यह पूरा का पूरा distribute हो जाएगा debit credit रुपीज particular देखो जोस्तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले एक entry pass की जाएगी क्या investment account debit to a revaluation account अब यह आप बोलोगी यह क्या अरे भाई यह तो देखो ना book value मेरा एक लाग का है और market value कितना एक लाग दस जार तो यह जो जो profit राई उच्वा 10,000 का क्या इसका impact नहीं लेंगे बिलकुल लेंगे तो 10,000 का यह हो गया हमें भाइदा due to the market ठीक है और अब क्या करेंगे यह जो WC आई एफ आर जो है आई एफ आर अकाउंट डेबीट यह री वेल्वेशन अकाउंट डेबीट तो आई एफ र कितना पड़ा दोस्तों पचास जार और यह वेल्वेशन कितना आया हमारा तेन थाउजन्ट का इन दोनों के क्रेड़ किसको मिल जाएगा ओल्ड पार्टनर ओल्ड पार्टनर को ने हम माल लेते हैं एक कैपिटल अकाउंट बताई यह कितना हो जाएगा इक वली मानते हैं 30,000 टू बी कैपिटल अकाउंट 30,000 टू बी कैपिटल अकाउंट 30,000 टू बी कैपिटल अकाउंट 30,000 टू इस तरीके समिश को क्या करेंगे treatment दे देंगे केlock लोश नयगति तो दोस्तों, है अई है न मारकेट औरुष हुआ है मैं उसको finance को मिलना है Inhale Best ॉर ये केस में पूरा tribe हमें क्या करना पढ़ेगा distribute करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा तोसकों distribute करना पड़ेगा ठीक चलिए बिटाओं आगे चलते केश थ्री केश नूमबर थ्री ड़िया market value how much 90,000 book value कितना book value कितना है rupees 1 lakh तो बताइए loss कितना हुआ loss कितना हुआ rupees 10,000 ठीक है तो यह हो गया market के चलते loss तो अब बताओ जब market के चलते इतना loss वहा तो मेरे पास IFR कितना था IFR था मेरे पास 50,000 का तो यह जो loss है दोस्तो यह loss किसका against मेरे रच हो जाएगा IFR के against में तो देखिए IFR कितना था मेरे पास 50,000 minus कर देंगे loss in value of investment बताइए कितना 10,000 का तो हमारे पास जो balance बचा IFR वो कितना बचा balance IFR कितना बचा दोस्तो 40,000 का बचा तो इसका हम लोग क्या पास कर लेंगे J E journal entry particular, पताईए IFR अकाउंट डेबिट कितना दोस्तों IFR 40,000 के बचारा मने पास 40,000 किसको मिलेगा A Capital A Capital अकाउंट 20,000 2 B Capital काउंट 20,000 ठीक है यह बट गया Old Erasurement अच्छा ठीक है दूस्तों तो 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 यहाँ पर आप लोग एक Line एड़ कर लो Line क्या एड़ करोगे अच्छा यहाँ पर लोगे यहाँ पर लिख लोग A और B पार्टनर थे 1 is to 1 में बस ठीक है ठीक है दोस्तों तो यह है All About The Reserve अभी एक केस और बसता है Case 4 Case 4 पर हम कवर करते है चलिए यहाँ पर देख लिते हैं कितना मर्केट वैलू Market वैलू कितना है 40,000 Market वैलू 40,000 Book वैलू 1,00,000 तो यहाँ पर Lows in वैलू कितना है Rs. 60 कितना है 60 अब आप बताओ मेरे पास IFR कितना है IFR कितना है मेरे पास Rs. 50,000 Rs. 50,000 का मेरे पास IFR बचा हुआ है तो अब आप बताओ क्या यह IFR सफिसेंट है जिससे कि सारा कि सारा वैलू जो Lows मेराई जुआ है वो सारा इसके गिंस में इंजोस्ट हो जाए Answer is No तो इसको हम कैसे डील करेंगे यह हमें देखना है ठीक है देखिए Journal Entry Debit Rs. Credit Rs. पीज पर्टिकूला बताए दोस्तों बताए बहुत सिंपल एको दिक्कत दोले वाद नहीं है बोलो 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 बताए क्या में प्रेक्ट होगा सोचो सोच के बताओ बताए कितना बेलु गिरा बताओ कितना बेलु गिरा ठीक है, 60,000, तो जो 10,000 अब जो एक्स्ट्रा जो लोस हाला है, वो कौन बियर करेगा, आप बता, कौन बियर करेगा, जो 60 का लोस हुआ, 50 तो इसके गिन से बाज आएगा, 10,000 कौन बियर करेगा, ओल्ड पाट्नर, तो थ्रू रिवेल्वेशन, रिवेल्वेशन अकाउंट डेबिट, कितना हो जाएगा, 10,000, और अन्त में क्या होगा, ये जो रिवेल्वेशन है, 10,000 का, इसको डिस्ट्रिब्यूट कर देंगे, A, कैपिटल अकाउंट, 2, B, कैपिटल अकाउंट, बोलो, कितना होगा, 5000, 5000, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है न, चलो, देखते हैं, तो देखो दोस्तो, अब इसमें थोड़ा बहुत हो सकता है, कि आप लोगों को कन्फूजन आ रहा हो, लेकिन कन्फूज वाली कोई बात नहीं है, देखो, अगर मेरा मार्केट वैलू 40 है, और बुक वैलू अगर 1 ने के है, क्या होता है, हिस्टोरिकल कुंसेप्ट, हिस्टोरिकल कुंसेप्ट क्या बोलता है, हिस्टोरिकल कुंसेप्ट यह बोलता है, कि all the assets acquired should be recorded in books at their original cost, add their original cost, तो वो original cost को ही आएगा, तो एक लाग का जब मैंने buy किया था, तो एक लाग का ही, यह reflect होगा मेरे balance sheet में, अब देखते हैं कि अगर एक लाग मेरा value है, और आज के time पे, जो market है, अगर वो 40 हो गया है, तो direct क्या होगा हमे, loss in value हो जाएगा, कितने का, 60,000 का, तो अब इ कि सारा का सारा IFR, exhaust हो जाएगा, यानि कि 50,000 इसी को set up करने में लग जाएगा, लेकिन इसके बावजूद भी excess loss 10,000 का बचा रहेगा, तो यह जो excess loss 10,000 का बचा रहेगा, इसको कौन bear करेंगे, partner bear करेंगे, तो इसका impact हम कैसे लेके जाएगे, through the revaluation account, तो इसलिए मैंने दु साथ यार से मैंने साथ यार किया, और दस हजार का impact जो गया हो, किसमा गया, revaluation में, और इस revaluation को, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, कुछ गल्ती हो रही है क्या, ओ, गल्त एंट्री पास कर दिया, मैंने, sorry, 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 ये एंट्री मैंने गल्त पास कर दिया, देखो दोस्तों, तो यहाँ पर बताओ क्या होगा, A. Capital Account Debit, 5000, B. Capital Account 5000, to revaluation 10,000, ठीक है, अब सही है, ठीक है, बोलिए, सही है, चलब दोस्तों, तो इसी के साथ, ये आज का lecture में conclude करता हूँ, तो ये reserve तक हो गया, अब दोस्तों, गुडविल को मैं next class में discussion सुरू करूंगा, हम first class से start करेंगे, उसको अच्छे तरीके से broadly covered करेंगे, ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ, अब ये तक reserve का हमने proper discussion हमने कर लिया, ठीक है, अब अगली class में हम लोग सुरू करेंगे अपना goodwill का chapter, उसको भी अच्छे तरीके से cover करेंगे, खुब बने हैं तरीके से, और हाँ इंपर में दुबरा पता आता हूँ, ये कुछ treatment जैसे goodwill होगा, ये reserve होगया, और revaluation, ये तीनो common है, तो इसको मैं common तरीके से ही आप लोगों को कराऊंगा, ठीक है, इसको ध्यान ने कियागा, ठीक है दोस्तों, तो इससे के साथ ये class complete हो maximum से maximum मैं दोस्तों को share करें, और किर्पया मेरे चैनल को subscribe करें, जिससे कि मुझे motivation मिले, और मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही काम करता रहूं, ठीक है दोस्तों, तो इससी के साथ सब को अलविदा और next class में मिलते हैं दोस्तों, ठीक है